नमस्कार फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं US TECH चैनल और मैं उमाशंकर। और आज हम आपको ये तीन चार्जर जो आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, ये तीन चार्जर की मदद से 12 वोल्ट का एक चार्जर हम बनाने वाले हैं, जिससे कि अपन <clears throat> बड़ी बैटरी नहीं, इन्वर्टर वाली बैटरी नहीं, छोटी बैटरियाँ जैसे कि यूपीएस की बैटरी हो या बाइक की बैटरी हो, अदर छोटी जो बैटरी 12 वोल्ट की होती हैं वो सभी चार्ज हो सकती हैं। सिर्फ बड़ी बैटरी चार्ज नहीं होगी। ना आप कहें कि इन्वर्टर की बैटरी चार्ज हो जाएगी, बिल्कुल भी नहीं होगी मित्रों, तो हम आपको पहले ही बता दें। ठीक है, तो सबसे पहले हम इनको देख लेते हैं कि ये चार्जर सही है या नहीं है। तो इसमें हम लगा दिए हैं और अब हम इसमें लाइट का एसी इनपुट देते हैं। तो आप देख सकते हैं कि इसमें एलईडी लगी हुई है, तो एक चार्जर की ये एलईडी जल चुकी है, इसका मतलब है चार्जर सही है। अब इसमें देख लेते हैं कि वोल्टेज कितना आउटपुट निकल रहा है। आप देख सकते हैं कि पाँच पॉइंट के समथिंग इसमें वोल्टेज निकल रहा है। ठीक है, और अब हम इसको निकाल देते हैं। इसको निकालने के बाद इसको एक साइड रख देते हैं और इसकी जो पावर देने वाली वायर लगाई हुई है हमने अलग से, उसको निकाल देते हैं। और इस प्लेट को हमने चेक कर लिया है, इसमें फाइव पॉइंट के समथिंग वोल्टेज आ रहा है। तो अब हम इसको इसको भी चेक कर लेते हैं। ये हमको तीनों प्लेटें चेक करनी है, इसमें कितना आ रहा है, कि इसमें कितना वोल्टेज आ रहा है। ठीक है, तो अब हम ये दूसरी प्लेट चेक कर लेते हैं। इसमें हमने वायर जोड़ दी है इनपुट के लिए, एसी इनपुट के लिए। ठीक है, तो इसको हमने रख दिया है और अब हम इसमें भी एसी इनपुट वोल्टेज 250 देंगे। ठीक है, तो अब इसको भी चेक कर लेते हैं। आप देख सकते हैं कि इसमें भी 50 के समथिंग, 5 पॉइंट के समथिंग वोल्टेज आ रहा है। ठीक है, तो इसको भी चेक कर लिया है हमने, इसमें भी वोल्टेज 5 पॉइंट के समथिंग आ रहा है। ठीक है, तो इसको भी अपन ने चेक करके एक साइड रख देना है और तीसरी भी प्लेट उठा के देख लेनी। ये दो प्लेट प्लेट हमने सही चेक करके रख दी है एक साइड, और ये तीसरी प्लेट जो लास्ट बची हुई है इसको भी चेक कर लेते हैं। इसमें भी हमने वायर लगा दिए हैं और इसमें वायर लगाने के बाद तार थोड़ा सीधे कर लें। इसमें भी एसी इनपुट देते हैं, इसमें भी आउटपुट देखते हैं कितना निकल रहा है।
आप इसमें भी देख सकते हैं कि इसमें भी फाइव पाउंड के समथिंग जो है वोल्टेज निकल रहा है। ठीक है, ये तीनों प्लेटें हमने चेक कर ली हैं। तो अब हम सबसे पहले करना क्या है कि इन तीनों प्लेटों प्लेटों को एक साथ में अटैच कर देंगे, यानी कि जोड़ देंगे। पलट के रख लेते हैं, पलट के रख लेते हैं। फेविक्विक की मदद से एक दोनों को चिपका देते हैं। तो ये हमने फेविक्विक से चिपका दिया है। ठीक है, तो अब हम तीसरी प्लेट को इसमें चिपकाएंगे। ये जो है हमारी दो प्लेटें इसमें चिपक चुकी हैं, अच्छे से चिपक चुकी हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो अब हम तीसरी प्लेट को इसमें चिपकाएंगे। ठीक है, तो हम ये तीसरी भी प्लेट इसमें चिपका दी है, कोई दिक्कत नहीं है मित्रों। और प्लीज़ दोस्तों, हमारा ये वीडियो आपको पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही साथ बेल आइकन को भी दबा दें ताकि इसी तरह की आने वाली वीडियो आपके पास सबसे पहले पहुंचे। तो देख लीजिए देख लीजिए सबसे पहले अपन को करना क्या है कि इसका ये प्लस है, थोड़ा सा सोल्डिंग कर लें इसमें। ये आउटपुट प्लस है चार्जर का, और ये आउटपुट प्लस को <coughs> चार्जर का दूसरी चार्जर की प्लेट में, आउटपुट प्लस को दूसरी चार्जर की प्लेट प्लेट में आउटपुट माइनस में जोड़ देना है। ठीक है, अभी हम फ़िलहाल जोड़ लेते हैं, फिर आपको समझा देंगे, बता देंगे किस तरीके से जोड़ना है। तो एक हमारा ये माइनस जो है बचा हुआ है इसका, और एक इसका ये प्लस है दूसरी प्लेट का। ठीक है, तो ये दूसरी प्लेट का प्लस है जो, वो हम दूसरे तीसरी प्लेट के माइनस से जोड़ देंगे। ये तीसरी प्लेट का माइनस और दूसरी प्लेट के माइनस में, तीसरी प्लेट का माइनस दूसरी प्लेट के प्लस में जोड़ देते हैं। ये हमने सीरीज से जोड़े हैं, आप समझ सकते हैं कि सीरीज के द्वारा हमने जोड़े हैं। अगर आपको सीरीज से जोड़ने का जानकारी होगी तो आप बिल्कुल जोड़ लेंगे, कोई दिक्कत समस्या है नहीं। फ़िलहाल हम आपको डिटेल में भी बता देते हैं। ठीक है, तो एक प्लेट ये है और एक प्लेट ये है और एक प्लेट ये है, ये तीन प्लेट हैं। तो पहली प्लेट का ये प्लस जो है हमने दूसरी प्लेट के माइनस पे ये जोड़ दिया है। ठीक है, ये जोड़ दिया है हमने और इसका ये माइनस बचा हुआ है। ठीक है, और दूसरी प्लेट का प्लस हमने तीसरी प्लेट के माइनस में जोड़ दिया है। ठीक है, तो अब इसका माइनस बचा हुआ है और ये इसका प्लस बचा हुआ है, यही हमारे प्लस और माइनस होंगे।
ठीक है, तो अब हम पीछे से भी इसमें वायर दे देंगे क्योंकि करंट सभी में इनपुट देना है। तो सबसे पहले अपन वीडियो को फास्ट कर देते हैं और वीडियो को फास्ट करने के बाद पहले ये सभी को जोड़ लें और इसके बाद कैसे जोड़े हैं हम आपको समझा देंगे। सीधा सीधा सा है, सभी में इनपुट वोल्टेज एसी वाला देने के लिए हम ये, क्योंकि सभी में करंट देना है तभी तो ये निकालेंगे वोल्टेज, तो हम सभी में करंट जो है भेजने के लिए वायर जोड़ देते हैं। अभी आप इसको भी समझ लें कि हमने किस तरीके से जोड़े हैं। ये जो है आप देख सकते हैं सर्किट, ये हमने सभी के <clears throat> वायर निकाल लिए हैं और एक दूसरे में जोड़ दिए हैं। आप देख सकते हैं कि हमने ये जोड़ दिए हैं। ये तार सीधा सीधा है कि इसमें इनपुट देने के लिए एक ही वायर इनपुट एक ही से देना है, मतलब सभी में करंट पहुंच जाए इस तरीके से देना है कि सभी में एसी 250 वोल्टेज या जो भी आपके यहाँ आ रहा हो वो पहुंच जाए। ठीक है, और इसको एक बार फिर से समझ लें, वो तो नॉर्मल सी समस्या थी, कोई दिक्कत नहीं है पीछे। ठीक है, इसमें ये सीरीज को सीरीज तरीके से जोड़ना है, ये ज़रूरी है, एक बार और समझ लें। ये हमने हमारा प्लस है, ये तीसरी पहली प्लेट का ये हमने माइनस में जोड़ दिया है। ठीक है, और पहली प्लेट का प्लस हमने दूसरी प्लेट के माइनस में जोड़ दिया है और दूसरी प्लेट का प्लस हमने तीसरी प्लेट की माइनस में जोड़ दिया है और बचे हमारे पास दो प्लस और माइनस, ये तीन प्लेट के साथ में। ठीक है, अभी अपन को करना क्या है कि वोल्टेज आउटपुट इनपुट वोल्टेज देके, एसी इनपुट वोल्टेज देके इसको आप चेक करना है। आप देख सकते हैं कि एलईडी हमारा जल चुका है, एक प्लेट में एलईडी था इस वजह से एक जल रही है, अगर तीनों में होता तो तीनों जलती। ठीक है, तो अभी हम मल्टीमीटर की मदद से <clears throat> इसमें देख लेते हैं कि ये हमारा कितना वोल्टेज बन गया है। ठीक है, तो अभी हम चेक कर लेते हैं, हमने इसमें वोल्टेज एसी वोल्टेज दे दिया है। तो आप देख सकते हैं कि चौदह पॉइंट नौ के समथिंग इसमें वोल्टेज पहुंच रहा है। आप देख सकते हैं कि छोटा वाला मोबाइल का मल्टीमीटर है, इस वजह से ये बता रहा है। ठीक है, वैसे ये 12 वोल्ट बैटरी चार्ज करने के लिए बिल्कुल सही चार्जर ये बन चुका है। अब ये जो प्लस माइनस दिख दिख रहे हैं, ठीक है, तो इसमें करना कुछ नहीं होता है अपन को। एक में जो प्लस है उसमें लाल वायर जोड़ देना है, एक जो नीला दिख रहा है उसमें ब्लैक वायर जोड़ देना है और आप सीधा बैटरी को चार्ज कर सकते हैं। फ़िलहाल अभी हम एक एम आई का ये बॉक्स है हमारे पास, तो इसमें हम सेट कर लेंगे। इसमें हल्के हल्के से हॉल कर लेंगे ताकि हमारा ये इस साइड से हमारा प्लस और माइनस निकलेगा और इस साइड से हमारा इनपुट जाएगा, ठीक है। तो ये वायर जो हम निकाल लेते हैं, वीडियो को थोड़ा सा फास्ट कर दिया था हमने, ये वायर हमने निकाल लिए हैं और हम इस बॉक्स के अंदर से इनपुट वाला वायर, एसी इनपुट वाला वायर अंदर डालेंगे। ये हमने अंदर लगा दिया है और अब अपन को करना क्या है कि ये प्लेट में जैसे कि तैसे निकाले थे उस तरीके से जोड़ देना है। थोड़ा हमने वीडियो को फास्ट कर दिया था, ठीक है। जो भी हमने बताया था बिल्कुल वैसे ही कि वैसे हम कर देते हैं, इसमें हमने कोई भी बदलाव नहीं किया है। सिर्फ अब एक पैकिंग करने के लिए हमने एक न्यूज़पेपर जो है मोड़ के इसमें लगा दिया है और इसको हमने डब्बे को पैक कर दिया है। आप देख सकते हैं इसमें हमने कोई भी बदलाव नहीं किया है, सीधा सीधा जो हमने बताया था आप एक ए प्लस माइनस जोड़ देना है। इसमें हम लगा देते हैं क्लैंप, इसमें हमने दोनों में क्लैंप लगा दिए हैं। थोड़ा वीडियो को फास्ट भी कर देते हैं बीच में क्योंकि वीडियो लंबा ना हो ज़्यादा, ठीक है। तो टेपिंग कर देते हैं, टेपिंग भी कर दिया है। और अब हम इसमें एसी करंट लगा के देखते हैं। ये हमने एसी करंट लगा दिया है और अब हम मल्टीमीटर की मदद से देखते हैं कि इसमें हमारा कितना वोल्टेज जो है आउटपुट हो रहा है। आप देख सकते हैं कि हाँ, आप देख सकते हैं कि अभी 12 हुआ था और अब 14.9 हो चुका है। इसका मतलब है कि ये हमारा बैटरी चार्ज करने के लिए 12 वोल्ट की बैटरी चार्ज करने के लिए पर्याप्त वोल्टेज बाहर दे रहा है। तो हमारी इससे बैटरी ये चार्ज हो सकती है और अच्छे से चार्ज होगी।
ठीक है, तो हम इसको टेपिंग कर देते हैं इसकी सारी, नहीं तो ये गिर जाए या खुल खुलने में इसमें दिक्कत होगी। तो इसकी हम चारों तरफ से टेपिंग कर दी है, आप देख सकते हैं टेपिंग कर दी है। और अब हम इसमें एसी इनपुट वोल्टेज दे रहे हैं। आप देख सकते हैं कि ये जो एलईडी लगी हुई है ये जली, ये जल चुकी है। ठीक है, ये एलईडी जल चुकी है। ये चार्जर की ही एलईडी थी जो एक चार्जर था। आप देख सकते हैं कि इसमें वोल्टेज आ रहा है। देखिए स्पार्किंग भी हो रही है, हो रही है स्पार्किंग ना। तो प्लीज़ दोस्तों हमारा वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।